हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक नाश्ते की रेसिपी। snacks है, बहुत ही खस्ता है, कुरकुरा है, जिसे आप बना के स्टोर करें, दो महीने तक बना के रख दें, ख़राब नहीं होंगे। आपको किसी को भेजने हैं बाहर तो भी आप भेज सकते हैं। इसे राजस्थान में सांख्या कहा जाता है, जहाँ से मैं बेसिकली बिलोंग करती हूँ, वहाँ ये चीज़ बहुत अच्छी मिलती है। बहुत आसान सा तरीका है इसको बनाने का, आप इसको घर पे बना सकते हैं। थोड़ा सा अलग तरीका है, जैसे हम shakkarpare बनाते हैं, namakpare बनाते हैं, वैसे ही बनते हैं, लेकिन थोड़ा सा तरीका अलग है। तो इसे आप इस डब्बे में भरकर दो महीने तक स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। इनको मॉइस्चर से बचाएं और एकदम बढ़िया तरीके से इसको तल के निकालें तो ये आराम से आपके लंबे समय तक चलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी को। तो यहाँ मैं दो कप मैदा ले रही हूँ, इसे मैदे से बनाया जाता है। आप चाहें तो इसमें आधा गेहूं का आटा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको मैदे से बना रही हूँ। तो दो कप मैंने मैदा लिया है, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तो यहाँ मैं तकरीबन डेढ़ चम्मच या डेढ़ टीस्पून मैं नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ और एक टीस्पून बारीक पिसी हुई काली मिर्च, एक चम्मच अजवाइन डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मैदे में। अब यहाँ हमें इस्तेमाल करना है तेल का मोयन के लिए। तो वन फोर्थ कप तेल का इस्तेमाल करेंगे इस मैदे में मोयन लगाने के लिए। नॉर्मल है, इसको मैंने गर्म नहीं किया है, सिंपल तेल डाल रहे हैं हम इसमें वन फोर्थ कप और बस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और आप मुट्ठी बांध के देखें, अगर अच्छे से मुट्ठी बन रही है तो इसका मतलब मोयन बिल्कुल परफेक्ट है। तो पहले मैं चम्मच से इसको मिक्स कर लूँगी और बस इस तरह से मुट्ठी बांध देंगे। अच्छे से बन रही है, इसका मतलब बिल्कुल मोयन परफेक्ट है। अब इसको पानी से आटा लगा के तैयार करेंगे। ना तो बहुत ज़्यादा नरम लगाना है, ना ही बहुत ज़्यादा कड़क। तो आटा लगा के तैयार कर दिया है। इसको तेल लगा के थोड़ा चिकना कर देंगे और पंद्रह मिनट के लिए मैं इसको छोड़ दूँगी और उसके बाद हम इसमें से बनाएंगे हमारा नाश्ता। तो बहुत ही अच्छे से बन जाएगा। तो बस दस से पंद्रह मिनट छोड़ देंगे। अब दस से पंद्रह मिनट के बाद एक बार फिर से हम इस आटे को मसल लेंगे और मसलने के बाद जिस तरह से पराठे की लोई बनाते हैं उस तरह से लोई बना देंगे। आप छोटी बड़ी अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो इस तरह से लोई बना लेंगे और इसको बेल लेंगे। तो यहाँ हमें बिल्कुल पतला पतला बेलना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है। नॉर्मली हम जो shakkarpare बनाते हैं उसकी लेयर जो होती है वो थोड़ी मोटी होती है, लेकिन हम यहाँ पे बनाएंगे बारीक करेंगे, पतला करेंगे। और इसको जो कटिंग करने का तरीका है वो भी अलग है, आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रही हूँ। इतना पतला हमें बेलना है। और अब एक चाकू ले लेंगे, उसकी मदद से इतनी पतली पतली स्ट्रिप्स हमको काटनी है, बहुत ही पतली होती है। और इस तरह से पतली पतली स्ट्रिप्स में हम इनको काट लेंगे। और यहाँ छोटे छोटे नहीं बनाएंगे, ये लंबे ही होते हैं। और किस तरह से हम इसको बीच में कट लगाएंगे वो मैं आपको दिखाऊंगी।
अब एक तरफ से लगने के बाद जो छोटी हैं उनको हमें नहीं करना है आधा, जो बड़ी हैं उनको हम बीच में से कट लगा देंगे। और बस इस तरह से हम इनको अलग भी कर लेंगे। आप एक साथ तीन चार लोई की बना के रख सकते हैं, ये बिल्कुल चिपकेंगे नहीं। और अगर चिपक भी रही हैं तो तेल में जाके बिल्कुल खुली हो जाएंगी, अलग-अलग हो जाएंगी, तो उस बात की आपको टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से बना के आप रख सकते हैं। तीन चार लोई में से इस तरह से आप सांखे बना के रख दें। अब यहाँ तेल मैंने गरम करने रखा था, जो कि मीडियम हीट है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे, नहीं तो ये कच्चे रह जाएंगे अंदर से, बाहर से इनका कलर बहुत ही डार्क हो जाएगा। तो मीडियम हीट पे हम इसको फ्राई करेंगे। अब आप देखिए इस तरह से मैंने डाल दिया है, हालांकि चिपके हुए हैं, लेकिन जैसे ही तेल में फ्राई होते जाएंगे ये अपने आप अलग-अलग होते जाएंगे। तो एक बार में आप काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में डाल सकते हैं फ्राई करने के लिए, अगर आपने तेल ज़्यादा रखा है तो। तो मैंने खुली कढ़ाई ली है इसको फ्राई करने के लिए, तो काफ़ी क्वांटिटी में मैंने डाल दिए हैं। अपने आप जैसे ही फ्राई होंगे ऊपर आते जाएंगे और अलग-अलग भी हो जाएंगे, बिल्कुल भी चिपकने का डर यहाँ पे नहीं रहेगा। तो अच्छा सा कलर आने तक हम इनको फ्राई करेंगे, लाइट ब्राउन कलर आने तक, क्रिस्पी होने तक हमें इनको फ्राई करना है। हमने इनको पतला पतला बेला है तो बहुत ज़्यादा इनको फ्राई करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो मीडियम हीट, हीट पे मैंने इनको फ्राई किया है, हल्का ब्राउन कलर आने तक। बस ये हमारे सांखे तैयार हो गए हैं। तो इनको आप पहले अच्छे से ठंडा करें और उसके बाद आप इसको डब्बे में पैक करके रखें। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा काला नमक भी छिड़क सकते हैं, नहीं तो ये ऐसे भी अच्छे लगते हैं। तो बस मैंने इनको फ्राई करके ठंडा कर दिया था। ठंडा करने के बाद अब मैं इसको डब्बे में डाल के बंद करके रख दूँगी और डेढ़ से दो महीना बहुत ही अच्छी तरह से चलेंगे, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे और क्रिस्पी ही रहेंगे। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा।